नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका। मात्र इक्यावन रुपए में mppsc mains के अभ्यर्थियों के लिए personal mentorship program. क्या है प्रोग्राम? चार बिंदुओं के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। पहला बिंदु हमारा होगा कि ये प्रोग्राम किसके लिए जरूरी है। सेकंड बिंदु हमारा होगा इसमें खास क्या है, रोचक क्या है, क्या है इसे जो इसे बाकियों से अलग बनाता है। तीसरा बिंदु हम देखेंगे कि इसकी पद्धति क्या रहेगी और चौथा और अति महत्वपूर्ण बिंदु कि इसका शेड्यूल क्या है। साथियों, पहला बिंदु कि ये प्रोग्राम किसके लिए खास है। ये हर उस अभ्यर्थी के लिए खास है जो कम से कम एक बार सिविल सर्विस की तैयारी कर चुका है, जो कम से कम एक बार अटेम्प्ट दे चुका है प्रीलिम्स का, चाहे उसका निकल रहा हो या नहीं निकल रहा हो। मतलब वे अभ्यर्थी जो अक्टूबर वाला मेंस देने वाले हैं उनके लिए भी जरूरी है, और वे अभ्यर्थी जिनका प्रीलिम्स नहीं निकल पा रहा है, जो अगले प्री के लिए इंतजार में है, वो इस दौरान अपना मेंस तैयार करने के क्रम में इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर? सेकंड बिंदु हमारा है कि इस प्रोग्राम में खास क्या है, रोचक क्या है। तो पहला खास बिंदु तो आपको पहले ही मैंने बता दिया कि मात्र इक्यावन रुपए में है, बट ये किस तरह से होगा ये बातें मैं रोचक बिंदु के अंतर्गत बताने वाला हूं। हमने क्या किया है, हमने पूरे mppsc mains के पाठ्यक्रम को, पूरे सिलेबस को अलग-अलग पार्ट में रिलीज करने का प्रयास किया है, ये निर्णय लिया है, जहां हम सबसे पहले पेपर वन का केवल पार्ट ए रिलीज कर रहे हैं आपके लिए, केवल पार्ट ए। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो ये कंप्लीट होगा, उसके पहले ही हम पेपर वन के पार्ट बी का शेड्यूल जारी कर देंगे। फिर उसी तरह से पेपर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, फिर सिक्स। ठीक, पार्ट में रिलीज कर रहे हैं। ये खास क्यों है? ये खास इसलिए है कि वे अभ्यर्थी जो पूरी श्रृंखला का हिस्सा नहीं बनना चाहते, जिन्हें लगता है कि हमारा केवल ये पार्ट कमजोर है, हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, या हमें केवल ये दो पार्ट करने हैं, इस तरह के अभ्यर्थियों के लिए ये लाभदायक होगा। क्लियर? नंबर सेकंड, ये जो मैं इक्यावन रुपए आपको फीस बता रहा हूं, ये फीस इस पूरे पार्ट ए के लिए है। मतलब पेपर वन पार्ट ए में जो पांच यूनिट हैं, हर पार्ट में पांच यूनिट होती हैं, उन पांचों यूनिट के जब हम आपसे पूरे टेस्ट ले लेंगे, जिनकी कुल संख्या सोलह है, उस पूरे की फीस इक्यावन रुपए है, पूरे की। कई अभ्यर्थियों को ये कंफ्यूजन हो रहा है, बोल रहे हैं कि सर हर यूनिट का इक्यावन इक्यावन है क्या? नहीं भाई, पूरा पार्ट ए, पूरी पांच यूनिट पेपर वन की मात्र इक्यावन रुपए में इसकी आप टेस्ट सीरीज कर सकते हैं ज्वाइन। क्लियर? ये दूसरा खास बिंदु है। तीसरा खास बिंदु इसी में, रोचक बिंदु इसी में, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों रहने वाला है। ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन भी रहेगा, मतलब आप संस्थान में आकर भी टेस्ट दे सकते हैं, और आप यदि नहीं आ पा रहे हैं तो आप घर बैठे भी टेस्ट दे सकते हैं और डिस्कशन को लाइव क्लास के माध्यम से अटेंड कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन के जरिए। ठीक, चौथा इंपॉर्टेंट रोचक बिंदु, कई अभ्यर्थियों को लग रहा है कि भाई इतनी कम फीस है तो कॉपीज वगैरह हमें खुद की लानी है क्या? नहीं भाई, कॉपीज भी हम ही देंगे, उत्तर पुस्तिका भी हम ही देंगे, जो बिल्कुल वही पुस्तिका होगी जो एग्जाम हॉल में आपको मिलने वाली है। उसी तरह के क्वेश्चन उसमें अंकित होके प्रिंटेड होके आएंगे जैसे वहां मिलते हैं।
क्लियर? और इसके अलावा सबसे खास ये है कि आप जो भी पार्ट ज्वाइन करेंगे, जैसा मैंने कहा कोई बाध्यता तो है नहीं कि पूरी श्रृंखला ही ज्वाइन करना है, भाई पार्ट ए के बाद आप छोड़ना चाहें छोड़ सकते हैं, पार्ट बी में कंटिन्यू ना करें, ठीक। जो भी पार्ट आप ज्वाइन करेंगे उस पार्ट से संबंधित सभी यूनिट के सभी टॉपिक के सभी three marker with model answer मैं आपको प्रोवाइड करूंगा बिल्कुल निःशुल्क। वो भी आपको मिलेगा इसी के अंतर्गत। क्लियर? तो इक्यावन रुपए जो है वो पूरे पेपर वन के पार्ट ए के लिए है। और एक चीज सुन लीजिए, ये बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखिएगा कि यार पेपर वन पार्ट ए की फीस इक्यावन रुपए, ये अगला पार्ट रिलीज करेंगे तो कहीं फीस ना बढ़ा दें। नहीं भाई, फीस इतनी ही रहेगी, ये भी आपको वादा है। एक पेपर की टोटल शुल्क, टोटल फीस हंड्रेड रुपीज के ऊपर नहीं जाएगी, ये मेरा आपको वादा है। अब जैसे आप पेपर वन देखें तो पार्ट ए की फीस पचास रुपए, इक्यावन रुपए, पार्ट बी की भी मैक्सिमम इतनी होगी। मतलब हंड्रेड रुपए में हमारे बच्चे का, अभ्यर्थी का एक पूरा पेपर प्रैक्टिस के साथ तैयार हो जाएगा। क्लियर? कॉपीज वगैरह सब हम देंगे, ठीक। ये एक बात हो गई। पद्धति क्या है, ये तो रोचक बिंदु मैंने आपको बता दिए। पद्धति ये है कि हमने इसमें लाइव आंसर राइटिंग प्लस जो टेस्ट सीरीज है दोनों के मोड को समाहित करने का प्रयास किया है। मतलब, मतलब ये कि जो टाइम टेबल अभी आपको बताया जाएगा, आप उस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग अपना टॉपिक तैयार करके आएंगे, ठीक, बताए हुए समय पर। उस समय पर यदि आप कोचिंग में आए, संस्थान में आए, तो आपको यहाँ पेपर दे दिया जाएगा, मतलब कॉपीज दे दी जाएंगी जिसमें क्वेश्चन रहेंगे। नहीं आ पाए तो आपको पहले ही आपको व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करा दी जाएगी, जो लोग घर पे देने वाले उनके लिए। उसके बाद 45 मिनट का आपको इसमें समय मिलेगा। 45 मिनट में हम आपको हर पेपर में कुल 10 थ्री मार्कर, 5 फाइव मार्कर और 2 इलेवन मार्कर देंगे। जी हां, जो भी आपका टॉपिक है उस दिन का, उस टॉपिक से संबंधित कुल 10 थ्री मार्कर, 5 फाइव मार्कर और 2 इलेवन मार्कर हम आपको देंगे कॉपी में, ठीक, जिसके लिए आपको 45 मिनट मिलेंगे, क्योंकि लगभग इतना ही वहां भी मिलने वाला है, ठीक। उस 45 मिनट के बाद लगभग 20 टू 25 मिनट में हम उस पूरे पेपर का जो आपने दिया हुआ है उसका एक डिस्कशन आपके लिए रखेंगे, ठीक। जो अभ्यर्थी डिस्कशन में शामिल होना चाहते हैं वो हो सकते हैं, जो नहीं होना चाहते हैं वो जा सकते हैं। एक डिस्कशन रखेंगे 20 से 25 मिनट का, जिसमें आपको बताया जाएगा कि क्वेश्चन की वेराइटीज किस तरह की है, आपको किस तरह के क्वेश्चन को किस तरह से टैकल करना है, आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है, क्या-क्या इनपुट्स उसमें डालने हैं जिससे आपका आंसर एनरिच हो सकता है। ये सब बातें लगभग 20 मिनट में बता दी जाएंगी। कम समय आपका लिया जाएगा, आपका ज्यादा समय जाया नहीं किया जाएगा। इसके अलावा सुनिए, वो अभ्यर्थी जो ये चाहता है कि भाई हमने पेपर दिया, सर ने एक मॉडल आंसर डिस्कस कर लिए, सर ने थोड़ा सा डिस्कशन करके हमें बता दिए कि क्या-क्या कर सकते थे और हमने सेल्फ एवोल्यूशन कर लिया अपना, बट हमें अलग से भी कॉपी चेक करानी है सर से, तो आप अपनी कॉपी या तो मेरे से तुरंत चेक करा सकते हैं या अपनी कॉपी जमा करके जा सकते हैं और अगले दिन जब आप पेपर देने आएंगे उससे पहले आपको चेक मिलेगी।
तो हो गया ना test series plus live answer writing दोनों मोड का समावेशित समावेशित रूप, जहां आपने लाइव आंसर राइटिंग का पैटर्न भी फॉलो कर लिया, क्वेश्चन दिए, आपने लिखे, हमने डिस्कस किया और आपने सेल्फ एवोल्यूशन किया। साथ ही आपको यदि कॉपी चेक करानी है तो आप तुरंत भी करा सकते हैं और जमा करके जा सकते हैं और अगले दिन प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर? इस सब में क्या होगा? इस सब में यह होगा कि आपकी तैयारी पार्ट वाइज होगी। जैसे हमने हर यूनिट को तीन तीन पार्ट में तोड़ा हुआ है, ठीक। तो पार्ट वाइज तैयारी करने का फायदा यह होगा कि आप पहली बात तो डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस से जुड़ जाएंगे, लगभग 45 मिनट आप डेली लिखेंगे तो उससे आपकी आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस होगी। इसके अलावा आपको हर टॉपिक के लगभग सभी संभावित प्रश्न देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि जब हम पूरी कंप्लीट एक इकाई का पेपर लेते हैं तो उतने क्वेश्चन कवर नहीं हो पाते हैं एक पेपर में, पर यहां पर ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन कवर हो जाएंगे और डिस्कशन में भी आपको बताया जाएंगे कि और क्या क्वेश्चन हो सकते थे। क्लियर? तो ये पद्धति होने वाली है। अब इस पूरे का शेड्यूल क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। शेड्यूल ये है कि पेपर वन पार्ट ए की जो इकाई एक है, इस इकाई एक में हमने तीन बिंदुओं में से तोड़ा है। स्टार्टिंग से जो हिस्ट्री है उससे लेके वैदिक काल के एंड तक, ठीक, एक एक पॉइंट है जिसका पेपर होगा तीस तारीख को, ठीक, सेम 45 मिनट का पेपर होगा। नेक्स्ट 20 टू 25 में डिस्कशन होगा। कॉपी आप यदि चेक कराना चाहते हैं तो तुरंत करा सकते हैं या जमा करके जा सकते हैं। दूसरा, धार्मिक आंदोलन से मौर्य काल के अंत तक, ये एक सेक्शन होगा। और फिर मौर्योत्तर से लेके गुप्त और गुप्तोत्तर, मतलब पूरा प्राचीन इतिहास। ये आपके तीन पेपर होंगे, तीस, एक और तीन को, मतलब तीस तारीख, एक तारीख और तीन तारीख। दो तारीख को कुछ नहीं है क्योंकि दो तारीख को संडे है, तो संडे के कारण वो छुट्टी रहेगी। क्लियर? फिर उसी तरह हम जंप करेंगे इकाई टू पे। इकाई टू में राजपूत काल से मामला शुरू होगा, ठीक, और इसमें तुगलक के अंत तक हम देखेंगे। दिल्ली सल्तनत अपने आप में बहुत बड़ी है तो तुगलक तक इसमें देखेंगे। फिर तुगलक के बाद से शुरू होगा और उधर अकबर के पहले तक हम देखने वाले हैं। इधर अकबर से पूरा संपूर्ण जो मुगल काल है वो कंप्लीट, और फिर ये मराठा से ब्रिटिश कालीन अर्थव्यवस्था वाला जो बिंदु है ये होगा। ये सब हो गए इन इन डेट्स पे, चार तारीख, पांच तारीख, छह तारीख और सात तारीख, ठीक, एक एक बिंदु। चलिए इसके बाद क्या होगा, फिर इकाई तीन पे हम आए। इकाई तीन में दो बिंदु हैं। गांधी मतलब जो मॉडर्न हिस्ट्री है उसमें जो विद्रोह होते हैं, जो अठारह सत्तावन की क्रांति होती है, वहां सबसे लेके गांधी का जो पीरियड होता है, गांधी आते हैं और वो आंदोलन उनके होते हैं, उसके एंड तक। और फिर अगला पेपर होगा रॉलेट एक्ट वाले जो टाइम है वहां से लेके पूरा मॉडर्न हिस्ट्री के एंड तक। इसकी दो तारीख है, आठ और दस। नौ तारीख का फिर यहां गैप है क्योंकि संडे है। फिर इकाई चार आ जाएगी हमारी, और इकाई चार में तीन पार्ट्स में से तोड़ा है। मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता आंदोलन पे पेपर होगा ग्यारह तारीख को, भारतीय सांस्कृतिक विरासत पर होगा बारह तारीख को, और मध्य प्रदेश में विश्व धरोहर व पर्यटन इस पे होगा तेरह तारीख को। क्लियर? फिर इकाई पांच, इकाई पांच में गोंडवाना, बघेलखंड, होलकर ये रियासत, इसके बाद भोपाल और सिंधिया ये रियासत, और फिर तीसरा पेपर पूरे बुंदेलखंड रियासत का 14, 15 और 17, 16 का फिर गैप है क्योंकि संडे। इस तरह से हमने ये आपको शेड्यूल बता दिया। तो इस इस तारीख पे ये पॉइंट्स आपको करके आने हैं, शाम को पेपर देने, किस तरह से देना है वो बता दिया। लास्ट में 17 तारीख को जब फिनिश होगा तो 18 और 19 का आपका ब्रेक रहेगा और 20 तारीख को पूरा पार्ट ए का, पूरा पार्ट ए का एफएलटी लिया जाएगा। क्लियर है? तो इस तरह से इस बिंदु के हिसाब से देखें तो कुल 15 पेपर हो रहे हैं और जो एफएलटी है ये 16वां है, मतलब 16 पेपर आपके होंगे। क्लियर? और एफएलटी जो है वो पूरा 300 मार्क्स का होगा, कंप्लीट होगा जैसा एक पेपर होता है। ठीक है? तो आपने 45-45 मिनट वाली ये सब दे लिए और फिर 300 नंबर वाला एक दे लिया। ठीक? इसके बाद विशेषता जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि पेपर वन का संपूर्ण पार्ट ए मात्र इक्यावन रुपए में है, 16 पेपर इसमें शामिल हैं। ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों के लिए समान शुल्क है। कोई अभ्यर्थी ऑनलाइन जुड़ना चाहता है तो वो भी हमसे संपर्क कर सकता है और उसे यहाँ के लाइव डिस्कशन सीधे जाएंगे, जो यहाँ क्लास चलेगी वो घर बैठे देखेगा। प्रत्येक पेपर के बाद मॉडल आंसर डिस्कशन होगा, 3 मार्कर्स आपको निःशुल्क दिए जाएंगे जो मैंने बताया, और आगामी समय सारणी इस समय सारणी के खत्म होने के पहले ही रिलीज कर दी जाएगी आपकी जरूरत के अनुरूप, आपसे डिस्कस करके, आपका फीडबैक लेके कि आप इस तरह की इसमें कंफर्टेबल कितने हैं उस आधार पर। क्लियर? और अन्य किसी भी तरह की क्वेरी के लिए आप इस नंबर पे सीधे मुझसे संपर्क कर सकते हैं, double nine zero seven zero seven double three six one. संपर्क करके अपने रजिस्ट्रेशन को, अपनी सीट को बुक करें। 30 तारीख से कुछ ही समय बचा है, ये प्रोग्राम हमारा शुरू होने वाला है। बहुत बहुत धन्यवाद।